हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एडुटेरिया चैनल पे। एडुटेरिया के current affairs की इस वीकली सीरीज़ में मैं रोशन कुमार आप सभी दोस्तों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आज हम देखेंगे March 2022 की घटनाओं में पहले वीक की जो घटनाएँ हैं उन पर आधारित प्रश्न और उन प्रश्नों के साथ साथ उससे जुड़ी हुई जो बातें हैं उनको भी जानने का आज प्रयास करेंगे। और आज मैं आपके सामने कुल 25 प्रश्न लेकर आया हूँ। March 2022 के पहले सप्ताह की जो घटना है उन पर आधारित ये प्रश्न होगा। तो चलिए ये शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, हाल ही में किस देश की सरकार ने दुनिया के पहले प्लांट बेस्ड कोविड 19 वैक्सीन जिसका नाम है कोविफेंज के उपयोग की मंजूरी दी है? तो यह भी आपसे पूछा जा सकता है कि दुनिया का पहला प्लांट बेस्ड कोविड 19 वैक्सीन क्या है और उसका नाम क्या है। तो यह है कोविफेंज, जिसे हाल ही में कनाडा देश की सरकार ने मंजूरी दी है। तो इसका ऑप्शन डी सही उत्तर है। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने अपने देश में पौधे से बना हुआ कोविड 19 वैक्सीन, आप समझ रहे होंगे कि पौधे के आ, से बना हुआ ये कोविड 19 का वैक्सीन है जिसका नाम है कोविफेंज, जिसे कनाडा देश ने अनुमति दी है। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो हैं, आप याद रखेंगे। कनाडा सरकार ने दुनिया के पहले प्लांट बेस्ड कोविड 19 वैक्सीन जिसका नाम है कोविफेंज के उपयोग की मंजूरी दी है। क्यूबिक सिटी में स्थित बायोफार्मा कंपनी मेडिकागो और गैलेक्सो स्मिथ क्लीन ने इस वैक्सीन को तैयार किया है। यह पहला ऐसा टीका है जिसे प्लांट आधारित प्रोटीन तकनीक का उपयोग करके विकसित किया गया है। तो आप समझ सकते हैं कि प्लांट यानी कि पौधे से आधारित यह प्रोटीन तकनीक करके इसे बनाया गया है और यह कोरोना के इलाज में उपयोगी है। तो आप याद रखेंगे कि पहली बार जो है कोविड 19 का एक वैक्सीन बनाया गया है जिसमें प्लांट के प्रोटीन का प्रयोग करके यह तैयार किया गया है और इसे मंजूरी दी है कनाडा की सरकार ने। वर्तमान में वहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? तो जस्टिन ट्रूडो वहाँ के प्रधानमंत्री है। हाल ही में कुछ दिनों पहले जो है दोस्तों वहाँ पे फ्रीडम कॉन्वॉय फ्रीडम कॉन्वॉय के कारण जो है आपात के आपातकाल की घोषणा की गई थी जस्टिन ट्रूडो के द्वारा। फ्रीडम कन्वॉय क्या था? तो वहाँ पे जो ट्रकों का एक बड़ी लंबी लाइन थी जिसे फ्रीडम कन्वॉय नाम दिया गया था। ट्रक ड्राइवर्स ने हड़ताल कर दिया था, इस कारण देश में आपातकाल लगाया गया था। अगला है, आयुर्वेदिक पौधों के महत्व के बारे में बताने के उद्देश्य से राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा कहाँ आरोग्य वनम नामक एक आरोग्य वनम का उद्घाटन किया गया है। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा जो है नई दिल्ली में इसका उद्घाटन किया गया है। नई दिल्ली में राष्ट्रपति भवन में इसका उद्घाटन किया गया है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपस्थिति में इस आरोग्य वनम जो का उद्घाटन किया है, जो कि राष्ट्रपति राष्ट्रपति भवन के प्रांगण में है।
आयुर्वेदिक पौधे के महत्व और मानव अंगों पर उसके प्रभाव को प्रचारित करने के उद्देश्य से आरोग्य वनम बनाया गया है। इस आरोग्य वनम का विस्तार जो है छः दशमलव छः एकड़ में है, जहाँ लगभग 215 प्रकार की जो जड़ी बूटियाँ हैं उनके पौधों को यहाँ पे लगाया जाएगा और उसके बारे में लोगों को जागरूकता पैदा की जाएगी ताकि इन जड़ी बूटियों के पौधे के उपयोग के बारे में वो जान सकें। इसे आम लोगों के लिए भी खोला गया है, आम लोग भी यहाँ पे जा सकते हैं। तो कहाँ पे खोला गया है? तो नई दिल्ली में राष्ट्रपति भवन में, और इसका उद्घाटन जो है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने किया है। हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा N I M H A N S संस्था के सहयोग से स्त्री मनोरक्षा परियोजना की शुरुआत की है? तो स्त्री मनोरक्षा परियोजना की शुरुआत जो है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा किया गया है। किसके सहयोग से? तो निमहांस, निमहांस जो है एक संस्था है, इसके सहयोग से किया है। निमहांस का फुल फॉर्म है दोस्तों national institute of mental health and neuro science, ये इसका फुल फॉर्म है। इस संस्था के सहयोग से जो है स्त्री मनोरक्षा परियोजना की शुरुआत महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा किया गया है। वर्तमान में इसके मंत्री कौन है? तो आप देख रहे होंगे पिक्चर है स्मृति ईरानी जी का, जिन्होंने ही ये इस योजना की शुरुआत की है, जिसका नाम है स्त्री मनोरक्षा प्रोजेक्ट, जो कि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा निमहांस बेंगलुरु संस्था के सहयोग से स्त्री मनोरक्षा परियोजना की शुरुआत की गई, जिसका उद्देश्य है कि पूरे भारत में महिलाओं के मानसिक स्वास्थ्य में सुधार की जाए। महिलाओं के मानसिक स्वास्थ्य में सुधार करने के लिए दोस्तों स्त्री मनोरक्षा कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। इसका उद्देश्य है संपूर्ण भारत में 6000 वन स्टॉप सेंटर कार्यकर्ताओं को मानसिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण प्रदान किया जा सके। भारतीय वायुसेना द्वारा कहाँ पर वायु शक्ति अभ्यास आयोजित किया जा रहा है? तो भारतीय वायुसेना के द्वारा दोस्तों वायु शक्ति अभ्यास का आयोजन राजस्थान के जैसलमेर क्षेत्र में किया गया। तो आप देख सकते होंगे कि राजस्थान के जैसलमेर क्षेत्र में जो है 7 मार्च को जो है पोखरण रेंज में वायु शक्ति अभियान का आयोजन किया जा रहा है। इससे पहले 2019 में यह हुआ था। वायु शक्ति अभ्यास में 148 विभाग भाग लेंगे, इसमें 109 लड़ाकू विमान भाग लेंगे। तो आप समझ सकते हैं कि बहुत ही विस्तृत और बहुत बड़े तौर पे वायुसेना का यह अभ्यास है, जो कि राजस्थान के जैसलमेर के पोखरण रेंज में शुरू किया गया है। नाम है वायु शक्ति अभ्यास। आप इसे याद रखेंगे कि यह कहाँ पे शुरू किया गया है, तो राजस्थान के जैसलमेर के क्षेत्र में। वर्तमान में भारत के वायुसेना के जो प्रमुख है एयर चीफ मार्शल है, उनका नाम है वी आर चौधरी. इसे आप याद रखेंगे। प्रतिवर्ष वायुसेना दिवस दोस्तों 8 अक्टूबर को मनाया जाता है और वर्तमान में भारत के जो वायुसेना के उप प्रमुख है उनका नाम है संदीप सिंह। ये तीन बात आप जरूर याद रखें।
March 2022 में भारत और अमेरिका के बीच 19वीं सैन्य सहयोग की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? भारत और अमेरिका के बीच में जो है रक्षा भागीदारी को मजबूत बनाने के लिए आगरा में दोस्तों उन्नीसवीं सैन्य सहयोग बैठक का आयोजन किया गया। आप देख सकते होंगे कि भारत और अमेरिका का एजेंडा है और यह बैठक का आयोजन कहाँ किया गया था दोस्तों? तो उत्तर प्रदेश के आगरा में इसका आयोजन किया गया था। और क्या बैठक थी? तो यह उन्नीसवीं बैठक थी। इस बैठक में मूल रूप से देखा जाए तो दोनों देशों के रक्षा संबंधों को सुधारने के लिए बैठक का आयोजन किया गया था। इसकी सह अध्यक्षता भारतीय पक्ष के air marshal B R Krishna और यूएस की ओर से लेफ्टिनेंट जनरल स्टीफन डी सेकलेंका के द्वारा यह किया गया था। नाइट फ्रैंक संस्था द्वारा जारी the wealth the wealth report 2022 के अनुसार अरबपतियों की तीसरी बड़ी आबादी किस देश में स्थित है? हाल ही में एक संस्था है जिसका नाम है नाइट फ्रैंक, उसके द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई। उस रिपोर्ट का नाम है द वेल्थ रिपोर्ट 2022। इसके अनुसार जो है विभिन्न देशों में कितनी संख्या में अरबपति है उनकी सूची जारी की गई। पहले नंबर पे है अमेरिका, दूसरे नंबर पर चीन है और तीसरे नंबर पर भारत है। प्रश्न में पूछा जा रहा है तीसरी बड़ी आबादी अरबपतियों की किस देश में है, तो वह देश है दोस्तों हमारा प्यारा देश भारत। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। नाइट फ्रैंक ये संस्था है जिसके द्वारा यह रिपोर्ट जारी की गई। 748 अरबपतियों के साथ अमेरिका पहले स्थान पर है, पाँच सौ चौवन अरबपतियों के साथ जो है चीन दूसरे स्थान पर है, जबकि 145 अरबपतियों के साथ जो है भारत तीसरे स्थान पर है। यानी आप समझ रहे होंगे कि भारत में कुल 145 अरबपति हैं, चीन में पाँच सौ चौवन अरबपति हैं और जबकि अमेरिका में 748 अरबपति है। तो ये अरबपतियों की सूची है जो जारी की गई थी नाइट फ्रैंक संस्था के द्वारा। अगला प्रश्न है, हाल ही में पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी शेन वॉर्न का निधन हो गया, उनका संबंध किस देश से है? शेन वॉर्न का हाल ही में निधन हो गया दोस्तों, उनका संबंध जो है ऑस्ट्रेलिया से है। प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता है कि ऑस्ट्रेलिया के किस पूर्व पूर्व क्रिकेटर गेंदबाज का जो है निधन निधन हो गया है, तो उनका नाम है शेन वॉर्न। ये लेग स्पिनर है और विश्व के महानतम लेग स्पिनरों में इनका जाना जाता है। ये इनकी तस्वीर है। थाईलैंड में इनकी मृत्यु हुई है, हार्ट अटैक के कारण इनकी मृत्यु हुई है। थाईलैंड में जब एक विला में ये रह रहे थे तो उन्हें हार्ट अटैक आया, तो उस दौरान उनकी मृत्यु हो गई। बावन वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है और ऑस्ट्रेलिया के एक महान लेग स्पिनर के रूप में इन्हें जाना जाता है। क्रिकेट इतिहास में महानतम लेग स्पिनर में जाने माने ऑस्ट्रेलियाई दिग्गज शेन वॉर्न भी शामिल है, जिस जिन्होंने अपने टेस्ट क्रिकेट में 708 विकेट लिए हैं। तो अब आपको बता दूँ दोस्तों कि टेस्ट में सर्वाधिक विकेट लेने वाले जो बॉलर हैं उनका नाम है मुथैया मुरलीधरन, दूसरे नंबर पर ये आते हैं। शेन वॉर्न ने 1992 में भारत के खिलाफ अपने टेस्ट करियर की शुरुआत की थी। तो टेस्ट करियर की शुरुआत कब की थी? तो इन्होंने 1992 में किस देश के खिलाफ? तो भारत देश के खिलाफ इन्होंने शुरुआत की थी।
सिकंदराबाद में राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस के अवसर पर स्वदेशी रूप से विकसित स्वचालित ट्रेन सुरक्षा एटीपी प्रणाली का सफल परीक्षण किया गया, जिसका नाम है दोस्तों समुद्री सॉरी सिकंदराबाद में राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस के अवसर पर जो है स्वदेशी रूप से विकसित ट्रेन सुरक्षा एटीपी प्रणाली का शुभारंभ किया गया, सफल परीक्षण किया गया, जिसका नाम है कवच। ये आप याद रखेंगे, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। सिकंदराबाद में इसका परीक्षण किया गया है। Indian railway test Kavach train collision protection system. आप समझ सकते होंगे कि दो ट्रेनों का कोलिजन न हो, इस प्रोटेक्शन के लिए जो है यह टेस्टिंग की गई है। कहाँ पे की गई है तो सिकंदराबाद में। हो सकता है आपसे जगह भी पूछा जा सके। सिकंदराबाद में राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस यानी कि चार मार्च के दिन इसका टेस्टिंग हुआ था और इस ट्रेन में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव खुद मौजूद थे और उन्होंने अपने सामने इसकी टेस्टिंग कराई और यह एक सफल परीक्षण रहा। और इसका नाम क्या रखा गया दोस्तों तो कवच इसका नाम रखा गया है। स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली है जिसका नाम है कवच। इसका जो सफल परीक्षण जो है वह सिकंदराबाद में किया गया है। जीरो एक्सीडेंट के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जो है भारतीय रेलवे के द्वारा जो है स्वदेशी रूप से विकसित स्वचालित ट्रेन सुरक्षा ट्रेन सुरक्षा प्रणाली का निर्माण किया गया है। कवच को इस तरह से बनाया गया है कि उस स्थिति में एक ट्रेन को स्वचालित रूप से रोक देगा जब उसे निर्धारित दूरी के भीतर उसी लाइन पर दूसरी ट्रेन होने की जानकारी मिलेगी। आप समझ सकते हैं कि जब एक ट्रेन गुजर रही होगी और उसमें इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट लगा होगा कि यदि उस पटरी पर निर्धारित दूरी पर कोई दूसरी ट्रेन होगी तो इस ट्रेन को ऑटोमेटिक ब्रेक लगा करके उसे रोक देगा ताकि ट्रेन की टक्कर को रोका जा सके। आगे बढ़ते हैं। Recovery key species for ecosystem restoration theme के साथ किस तिथि को विश्व वन्य जीवस वन्य जीव दिवस 2022 मनाया गया? विश्व वन्य जीव वन्य जीव दिवस दोस्तों प्रतिवर्ष तीन मार्च को मनाया जाता है, तो इसका उत्तर ऑप्शन बी है। इस वर्ष इसका जो थीम था वह था recovery key species for ecosystem restoration. आप देख रहे होंगे कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे यानी विश्व वन्य जीव दिवस जो है प्रतिवर्ष तीन मार्च को मनाया जाता है। तीन मार्च को विश्व वन्य जीव दिवस मनाया जाता है। यह दुनिया भर में लुप्त हो रही वन्य जीव व वनस्पतियों की प्रजाति के प्रति लोगों में जागरूकता उत्पन्न करने का कार्य करती है। इकतीसवां दक्षिण पूर्व एशियाई खेल वर्ष 2022 में किस देश में आयोजित किया जाएगा? हाल ही में इसकी घोषणा की गई है कि इकतीसवां दक्षिण पूर्व एशियाई खेल का आयोजन जो दोस्तों वियतनाम में किया जाएगा। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। वियतनाम में जो है मई महीने में इसका आयोजन किया जाना है। 12 से 23 मई तक इसका आयोजन किया जाएगा। दक्षिण पूर्व एशियाई क्षेत्र का यह सबसे बड़ा खेल है। इसका मोटो है एक मजबूत दक्षिण पूर्व एशिया के लिए। शुभंकर जो है वह साओला है। 2023 में इसका आयोजन जो है कंबोडिया के नोमपेन में किया जाएगा। तो दोनों बातें आप याद रखेंगे कि साउथ ईस्ट एशियन गेम्स का आयोजन इस वर्ष कहाँ किया जा रहा है तो वियतनाम में मई महीने में किया जाएगा। इसका शुभंकर जो होगा वो साओला होगा। मोटो क्या है? एक मजबूत दक्षिण पूर्व एशिया के लिए। और अगला वर्ष कहाँ होगा तो कंबोडिया के नोमपेन में इसका आयोजन किया जाएगा।
बी एस ई एस संस्था के द्वारा भारत का पहला smart manage electrical vehicle charging station कहाँ शुरू किया गया है? तो यह शुरू किया गया दोस्तों नई दिल्ली में। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। नई दिल्ली के मयूर विहार में पहले स्मार्ट ई वाहन चार्जिंग स्टेशन की शुरुआत की गई है। यह चार्जिंग स्टेशन जो है बी ई एस के बी एस ई एस के द्वारा लगाया गया है। इस 11 केजी टन क्षमता वाले इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन में एक साथ पाँच वाहनों को चार्ज किया जा सकता है। तो आप समझ सकते हैं कि यह एक smart manage electrical vehicle charging station है, जहां पे 11 केजी टन इसकी क्षमता है और एक साथ में पाँच जो वाहन को चार्ज किया जा सकता है और यह नई दिल्ली में स्थापित किया गया है। संस्था कौन है? तो B A B S E S संस्था के द्वारा इसे स्थापित किया गया है। आगे बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल I S S F विश्व कप 2022 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? पूछा जा रहा है कौन सा कथन सत्य है। I S S F विश्व कप 2022 का आयोजन मिस्र के काहिरा में किया गया। भारत ने कुल सात पदकों के साथ पदक तालिका में प्रथम स्थान प्राप्त किया। भारतीय टीम ने चार स्वर्ण चार स्वर्ण, दो रजत और एक कांस्य पदक अपने नाम किया। इस प्रकार ऑप्शन डी सही उत्तर है। उपयुक्त सभी जो है वह सही है। आईएसएसएफ विश्व कप 2022 का आयोजन मिस्र के काहिरा में 26 से 8 मार्च के बीच में किया गया। 26 फरवरी से 8 मार्च के बीच में भारतीय टीम ने कुल सात पदक जीते। सात पदक में चार स्वर्ण थे, दो रजत और एक कांस्य पदक शामिल था। पदक तालिका में जो है भारत को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। पहला स्वर्ण पदक भारत की ओर से जो है सौरभ चौधरी ने दोस्तों निशानेबाजी में जीता है दस मीटर एयर पिस्टल में। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में पांचवी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा कहाँ संपन्न हुई? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा यानी कि यूएनई की पांचवी बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो यह केन्या की राजधानी नैरोबी में आयोजित की गई। केन्या की राजधानी नैरोबी में दोस्तों यूएनईए की पांचवी सभा आयोजित की गई। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की पांचवी सभा, जिसे यूएनईए फाइव कहा गया है, 28 फरवरी से 4 मार्च तक केन्या की राजधानी नैरोबी में आयोजित की गई। यूएनई फाइव का जो समग्र विषय था वह था सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए प्रकृति के लिए कार्यों को सुदृढ़ बनाना, ये इसका जो है मुख्य विषय था। यूएनई की ईए की जो बैठक है वह यूएनईपी के द्वारा आयोजित की जाती है। यूएनईपी की बैठक को यूएनईए कहा जाता है दोस्तों। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम है, जिसकी स्थापना 1972 में की गई थी और इसका मुख्यालय जो है वह केन्या की राजधानी नैरोबी में है। तो आप याद रखेंगे कि यूएनई यूएनईपी की बैठक को दोस्तों यूएनईए कहा जाता है।
हाल ही में भारतीय सेना द्वारा तीन दिवसीय शीतकालीन उत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? तो भारतीय सेना के द्वारा जो है तीन दिवसीय शीतकालीन उत्सव का आयोजन जम्मू कश्मीर में किया गया। भारतीय सेना द्वारा डैगर डिवीजन ने कश्मीर पर्यटन विभाग के सहयोग से गुलमर्ग में तीन दिवसीय शीतकालीन उत्सव का आयोजन किया। महोत्सव का उद्देश्य था कश्मीर में पर्यटन को बढ़ावा देना और घाटी के कलाकारों को अपनी प्रतिभा दिखाने का अवसर प्रदान करना। तो इस उद्देश्य से जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में दोस्तों शीतकालीन उत्सव का आयोजन भारतीय सेना के द्वारा किया गया। वर्तमान में भारतीय सेना के जो प्रमुख है उनका नाम है मनोज मुकुंद नरवणे, ये आप याद रखेंगे। तो यह कहाँ किया गया है? तो जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में इसका आयोजन किया गया है। गुलमर्ग नाम से एक दो तीन और बातें आप याद रखेंगे। हाल ही में जो है विश्व का सबसे बड़ा यानी सबसे ऊंचा जो इग्लू कैफ़े है वह गुलमर्ग में ही दोस्तों स्थापित किया गया है हाल ही में, जिसकी हाइट साढ़े पैंतीस, साढ़े सैंतीस फीट है, seventy, thirty seven point five feet इसकी ऊंचाई है। गुलमर्ग में ही दोस्तों दूसरा खेलो इंडिया विंटर गेम्स का आयोजन किया गया था पिछले वर्ष। तो दोनों बातें आप याद रखेंगे कि गुलमर्ग में ही खेलो इंडिया विंटर गेम्स का आयोजन किया गया है और गुलमर्ग में ही दुनिया का सबसे ऊंचा इग्लू कैफ़े खोला गया है। सागर परिक्रमा कार्यक्रम का पहला चरण किस राज्य से शुरू किया गया? सागर परिक्रमा कार्यक्रम का पहला चरण गुजरात से शुरू किया गया दोस्तों, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। देख रहे होंगे आप सागर परिक्रमा कार्यक्रम 2022 कहाँ से प्रारंभ किया गया है? तो मांडवी से। आप इस पिक्चर में ही देख सकते हैं मांडवी से प्रारंभ किया गया है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के एक भाग के रूप में सागर परिक्रमा कार्यक्रम शुरू किया गया है। इसका आयोजन मत्स्य पालन विभाग, राष्ट्रीय मत्स्य विकास बोर्ड, भारतीय तटरक्षक बल, भारतीय मत्स्य सर्वेक्षण, गुजरात समुद्री बोर्ड और मछुआरे के प्रतिनिधियों द्वारा किया गया है। प्रॉपर यदि आपसे इसका मंत्रालय पूछे तो आपका उत्तर होना चाहिए मत्स्य पशुपालन और डेयरी मंत्रालय। मत्स्य पशुपालन और डेयरी मंत्रालय ने इसकी शुरुआत की है और ये कहाँ से शुरू किया गया है? तो यह गुजरात से शुरू किया गया है, शुरू किया गया है। सागर सागर परिक्रमा का पहला चरण गुजरात से पाँच फरवरी को शुरू किया गया और यह दो दिनों के लिए शुरू किया गया है। March 2022 में दो दिवसीय स्टडी इन इंडिया 2022 बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? दोस्तों स्टडी इन इंडिया बैठक का आयोजन दोस्तों बांग्लादेश की राजधानी ढाका में किया गया है। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। ढाका में दो दिवसीय स्टडी इन इंडिया 2022 बैठक का आयोजन 4 मार्च को किया गया। स्टडी इन इंडिया कार्यक्रम 2018 में शिक्षा मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया था। बांग्लादेश की राजधानी कहाँ है? तो ढाका है। वहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? तो वर्तमान में शेख हसीना वहाँ के प्रधानमंत्री है और बांग्लादेश की जो मुद्रा है वह टका है, ये आप याद रखेंगे।
आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया गया है? तो अभी हाल ही में चल भी रहा है आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप और इसका आयोजन जो है न्यूजीलैंड में किया गया है। न्यूजीलैंड में इस वर्ष आयोजित किया गया है ICC women's cricket world cup 2022। आप देख सकते होंगे ये लोगो है आईसीसी महिला विश्व कप 2022 जो है जो बारहवां संस्करण है जो कि न्यूजीलैंड में आयोजित किया जा रहा है। टूर्नामेंट की मेजबानी छह शहरों ऑकलैंड, क्राइस्टचर्च, डुनेडिन और हैमिल्टन, तौरंगा और वेलिंगटन में किया जाएगा। आपको ये सब नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, आपको सिंपल सा याद रखना है कि आप कहाँ पे किया जाएगा। तो यह आयोजित किया जा रहा है न्यूजीलैंड में। सड़कों पर रहने वाले जानवरों के लिए भारत की पहली एम्बुलेंस सेवा किस शहर में शुरू की गई है? तो पहली बार एम्बुलेंस सेवा जो है सड़क पर घूमने वाले जानवरों के लिए शुरू की गई है। यदि सड़क पर चलने वाले जानवर किसी बस से, किसी ट्रक से या अन्य प्रकार से घायल हो जाते हैं तो उन्हें अस्पताल ले जाने के लिए यह एम्बुलेंस सेवा की शुरुआत की गई है। तो यह एक बहुत ही बेहतरीन मानवीय कदम उठा की तरह से देखा जा सकता है कि जानवरों के लिए भी सरकार के द्वारा यह कदम उठाया जा रहा है। पहली एम्बुलेंस सेवा है जो कि चेन्नई में शुरू की गई है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। आप देख सकते होंगे एनिमल मोबाइल मेडिकल एम्बुलेंस है, यानी कि यदि कोई एनिमल घायल हो जाता है तो आप फ़ोन करें 1962 पे और एम्बुलेंस आएगी और उस जानवर को इलाज करने के लिए हॉस्पिटल लेके जाएगी। सड़क पर रहने वाले जानवरों के लिए भारत की पहली एम्बुलेंस सेवा चेन्नई तमिलनाडु में शुरू की गई है। इसकी शुरुआत ब्लू क्रॉस ऑफ इंडिया द्वारा अंतर्राष्ट्रीय पशु कल्याण संगठन फॉर पाओ के सहयोग से किया गया है। पशु की देखभाल तथा घायल और बीमार सड़क के जानवरों के उपचार प्रदान करने के लिए पशु चिकित्सक के साथ हॉस्पिटल ऑन व्हील्स शुरू किया गया है। तो आप समझ सकते हैं कि इसी में जो है डॉक्टर्स होंगे, ऐसे में इस एम्बुलेंस में ही उसका इलाज किया जा सकेगा। अभ्यास सिलिनेक्स का नौवां संस्करण 7 मार्च 2022 को भारत और किस देश के बीच में शुरू किया गया? दोस्तों, भारत और श्रीलंका के बीच में सिलिनेक्स नौसैनिक अभ्यास का आयोजन किया जाता है। 7 मार्च 2022 से इसका आयोजन किया जा रहा है और इस वर्ष इसका आयोजन भारत में किया जा रहा है। भारत के विशाखापट्टनम तट पर इसका आयोजन किया जा रहा है। तो भारत और श्रीलंका के बीच में जो है इसका आयोजन किया जाता है सिलिनेक्स का। सिलिनेक्स क्या है? तो एक नौसैनिक अभ्यास है और इस वर्ष उसका नौवां संस्करण आयोजित किया जा रहा है। भारत श्रीलंका द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास सिलिनेक्स का नौवां संस्करण विशाखापट्टनम में 7 मार्च से लेकर के 10 मार्च के बीच में आयोजित किया जा रहा है। यह अभ्यास दो चरणों में आयोजित किया जाएगा। विशाखापट्टनम के हार्बर में पहला चरण और उसके बाद समुद्री चरण जो है वह बंगाल की खाड़ी में आयोजित किया जाएगा। हाल ही में प्रकाशित पुस्तकों और उनके लेखकों के बीच में जो संबंध है उसके संबंध में कौन सा कथन सही है? कैप्टन दीपम चटर्जी द्वारा एक किताब लिखी गई है जिसका नाम है द मिलेनियल योगी. अगला नाम है मिथिलेश तिवारी जी का, जिन्होंने एक किताब लिखी है उड़ान एक मजदूर बच्चे की। और तीसरा किताब है जो कि सृष्टि झा के द्वारा लिखी गई है the queen of Indian pop. दोस्तों, ये सभी के सभी सही सुमेलित है, इस प्रकार ऑप्शन डी सही उत्तर है।
कैप्टन दीपम चटर्जी के द्वारा लिखी गई किताब का नाम है the millennium Yogi, Mithilesh Tiwari, उड़ान एक मजदूर बच्चे की और सृष्टि झा के द्वारा जो किताब लिखी गई है the queen of Indian pop, ये सभी के सभी जो है सुमेलित है। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में 60 मिलियन से अधिक डीमैट खातों को पंजीकृत करने वाला विश्व का पहला डिपॉजिटरी कौन बन गया है? तो यह डिपॉजिटरी जो बन गया है उसका नाम है central depository services limited Bharat. Central depository services limited Bharat जो है पहला ऐसा बैंक बन गया है, सॉरी पहला ऐसा डीमेट खातों को पंजीकृत करने वाला विश्व का डिपॉजिटरी बन गया है। सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विस इंडिया ने घोषणा की है कि उसके पास अब 6 करोड़ से अधिक यानी कि 60 मिलियन से अधिक सक्रिय डीमेट खाते हैं। Central depository service limited CDSL Bharat की एकमात्र सूचीबद्ध डिपॉजिटरी है। डीमेट खाता एक प्रकार का एक खाता होता है जिसका उपयोग प्रतिभूतियों और शेयरों के ऑनलाइन प्रतियां रखने के लिए किया जाता है, तो यह याद रखेंगे। हाल ही में मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2022 का आयोजन कहाँ किया गया है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस का आयोजन जो है इस वर्ष जो है स्पेन के बार्सिलोना में किया गया है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। आप देख सकते होंगे मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस ये हुआ आयोजित किया गया था और कहाँ पे किया गया था? तो बार्सिलोना में इसका आयोजन किया गया था। Global system for mobile communication association GSMA ने दुनिया के सबसे बड़े मोबाइल फ़ोन मेले मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2022 का आयोजन बार्सिलोना स्पेन में किया। कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच दोस्तों ये बीच है, हाइब्रिड रूप से इसका आयोजन किया जा रहा है। इस इवेंट में Nokia, Google, Facebook, Xiaomi, Asus, Sony जैसे ब्रांड शामिल हो रहे हैं। जीएसएमए की स्थापना 1995 में की गई थी और इसका मुख्यालय जो है वह लंदन यानी यूनाइटेड किंगडम में है। हाल ही में किसे Pandit Harishankar Prasad Chaurasia life time achievement award से सम्मानित किया गया है? तो उनका नाम है उस्ताद अमजद अली खान, जो कि सरोद वादक है। आप देख सकते होंगे ये प्रसिद्ध सरोद वादक उस्ताद अमजद अली खान को 6 मार्च 2022 को Pandit Harishankar Prasad Chaurasia life time achievement award से सम्मानित किया गया है। अमजद अली खान 2001 में भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से सम्मानित किया जा चुका है उन्हें। तो उस्ताद अमजद अली खान को Harishankar Prasad Chaurasia life time achievement award से सम्मानित किया गया है। भारतीय कप्तान कपिल देव को पीछे छोड़कर कौन सा खिलाड़ी टेस्ट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले दूसरे नंबर के खिलाड़ी बन गए हैं? तो उनका नाम है आर अश्विन। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। आर अश्विन ने जो है कपिल देव के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है और दूसरे ऐसे खिलाड़ी बन गए हैं जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में भारत के लिए सबसे ज़्यादा विकेट लिया है। तो कपिल देव के 434 विकेट के रिकॉर्ड तोड़ते हुए आर अश्विन जो है दूसरे सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले खिलाड़ी बन गए हैं भारत की ओर से। ये उनकी तस्वीर आप देख सकते होंगे। पहले नंबर पे कौन है? तो पहले नंबर पे जो है अनिल कुंबले है, जिन्होंने भारत के लिए सबसे ज़्यादा विकेट लिए हैं टेस्ट में। दूसरे नंबर पे अब कपिल देव से आगे निकल गए हैं आर अश्विन। भारतीय क्रिकेट टीम में ऑफ स्पिनर रविचंद्रन अश्विन ने मोहाली टेस्ट क्रिकेट में भारत के दूसरे सफल गेंदबाज बन गए हैं। उन्होंने कपिल देव के चार सौ चौंतीस विकेट लेने का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। यह जो रिकॉर्ड उन्होंने बनाया है श्रीलंका के खिलाफ विकेट लेकर बनाया है। बढ़ते हैं अंतिम प्रश्न की ओर। भारत प्रशांत सैन्य स्वास्थ्य विनिमय सम्मेलन का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो भारत प्रशांत सैन्य स्वास्थ्य विनिमय सम्मेलन का आयोजन जो है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा किया गया है। ये उनकी तस्वीर है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आभासी रूप से 7 मार्च 2021 को जो है चार दिवसीय Indo Pacific military health exchange सम्मेलन का उद्घाटन किया। सम्मेलन का विषय है एक अस्थिर, अनिश्चित, जटिल और अस्पष्ट दुनिया में सैन्य स्वास्थ्य सेवा। तो आप याद रखेंगे कि इसका जो विषय था एक अस्थिर, अनिश्चित, जटिल और अस्पष्ट दुनिया में सैन्य सैन्य में स्वास्थ्य सेवा। इसका उद्देश्य है सैन्य चिकित्सा में सहयोग और संयुक्त कौशल को बढ़ावा देना। तो भारत प्रशांत सैन्य स्वास्थ्य विनिमय सम्मेलन का आयोजन जो है वह डिजिटली माध्यम से किया गया, आभासी रूप से किया गया और इसका उद्घाटन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किया।